अंधकार को हटाने का एक मात्र तरीका है प्रकाश भूझाना वह व्यक्ति जो सबको पसंद करता है वह सबसे नीचा है जान करने वाला और न करने वाला बहुत सा हो सकता है परन्तु अज्ञानी एक समान होता है यह शिक्षा की पहचान का सबसे बड़ा स्रोथ है कि आप किसी को भी नफरत नहीं करेंगे और किसी से भी प्यार नहीं करेंगे एक व्यक्ति जितना संभावनाय देख सकता है उतना अधिक कर सकता है सफलता एक अच्छी आदत का परिणाम है एक व्यक्ति को समाज की ओर से कुछ भी मिल सकता है पर उसे वही मिलता है जो वहाँ खुच चाहता है और कुछ और कुछ नहीं सफलता एक व्यक्ति की कधिनायों को सहन करने की क्षमता है संघर्ष का समय हमें हमारी असली शक्ती का आभास कराता है सुंदर्ता में आनंद है पर आनंद में सुंदर्ता होती है एक व्यक्ति का सबसे अच्छा मित्र वह है जो उसे अच्छे विचारों में सहारा देता है A person's best friend is the one who supports him in good thoughts शिक्षा मनोबल की कथिनाईयों को पार करने की क्षमता है Education is the ability to overcome the challenges of morale मुसीब्तों का सामना करने का सही तरीका है उन्हें आगे बढ़हना The right way to deal with difficulties is to move forward शिक्षत होने का स्वाभाविक फल यहा है कि व्यक्ती एक विचार को स्वीकार किये बिना ही मनोरंजन कर सकता है The natural consequence of being educated is that a person can entertain a thought without accepting it बुद्धि मत्ता एक सत्य को पहचानने की क्षमता है भले ही वह कितनी भी कथिन हो Wisdom is the ability to recognize a truth no matter how difficult it may be समाज जीवन का उद्धीपन रहने चाहिए ऐसा करना ही उसकी सबसे बड़ी सेवा है Society should remain an inspiration for life, doing so is its greatest service जो नीम्वे पत्थर पर सबसे ज्यादा बरतता है वही सबसे बड़ा महल बनाता है He who handles the most foundation stones builds the greatest palace जीवन एक मृति है जिसमें हर कोई अपनी धुन पर मृति कर रहा है Life is a dance in which everyone is dancing to their own tune संघर्ष में ही जीवन का सबसे बड़ा सुन्दरता है In struggle lies the greatest beauty of life जो लोग अपने लक्षों की प्राप्ती में सफल होते हैं वे वास्तव में अपने जीवन को जीते हैं Those who succeed in achieving their goals truly live their lives सबसे बड़ा विजेता है वह व्यक्ती है जो अपनी नफ्रत को जीत लेता है The biggest winner is the person who conquers his hatred विध्वता उसे कहते हैं जो अपनी बुरी आदते छोडता है और अच्छी आदते बनाता है Wisdom is what a person is called who gives up his bad habits and develops good habits जीवन का सबसे बड़ा संधर्श खुद से होता है खुद के साथ होने वाले संधर्श का समान ही कोई नहीं होता The biggest struggle in life is with oneself There is no equal to the struggle with oneself जो अध्ययन करता है वह कभी अच्छे विचारों का अध्ययन करता है One who studies, studies good thoughts बुद्धिमान व्यक्ति वह है जो अपनी शक्तियों को पहचानता है और सही तरीके से इस्तमाल करता है An intelligent person is one who recognizes his strengths and uses them properly